नवश्कर किसान भाईयों, किसान भाईयों आज हम बात करेंगे फसलों में लगने वाले सभी परकार के रस्चूसक कीटों के लिए यूपिल की रेनो कीट नशक के बारे में तो सबसे पहले बात करेंगे कि बहुत से किसान भाईयों के सवाल है कि थायो मिथौकसं 30% FX के बारे में और कुछ किसान भाईयों के ये भी सवाल है कि इसे हम धान में BPH कंट्रोल के लिए सप्रे कर सकते हैं या नहीं तो उनका जवाब है हाजी कर सकते हैं बहुत बड़ी है इसके और कुछ किसान भाईयों के कमेंट थे कि इसे हम जहां पे BPH का अटेक बहुत जादा है वहाँ पे सजैन्टा की चैस और PAE की ओशिन के साथ डाल सकते हैं नहीं तो आप डाल सकते हैं कोई प्रॉबलम नहीं है तो आज की वीडियो में हम रैनो कीट नाशक के बारे मे बात करेंगे जो कि पौदों के विबिन हिस्सों में सभी परकार के रस्चूसक कीडों के लिए बहुत ही प्रभावी धंग से कंट्रोल करता है इसके लावा इसे हम बीज उप्चार के लिए प्रयोग कर सकते हैं तो हम इस वीडियो में रैनो कीट नाशक के बारे में पुर जाने दिन का है और इसकी किमत क्या है तो ये सब कुछ बात करेंगे इस वीडियो में और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली वार आएं तो वीडियो के नीचे दिएगे लारंग के बटन को दबा दीजिए ताकि खेती से समंदित नई नई वीडियो आपको समय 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 से मिलती रहें तो चली शुरू करते हैं तो किसान भाईयों सबसे पहले बात करेंगे यूपियल का रेनो के बारे में कि रेनो क्या है रेनो एक शक्तिशाले कीड़ नाशक है और इसमें टेक्निकल है थाया मिथोकसम 30% FS, FS का मतलब फ्लोएबल कंसंट्रेट जो कि लिक्विड फॉर्म में होता है और FS formulation यह SC मतलब suspension concentrate का एक संसोदन है और यह एक contact stomach and systemic activity वाली insecticide है मतलब यह संपर्क पेट और सिस्टम के माध्याम से रस चूसक कीड़ों पर अटेक करता है इसके अलावा यह unique systemic B जुप्चार किड़नाशक वी है और यह प्राइवरन के लिए बहुत इस रक्षित है इसलिए यह कीड़नाशक blue level में आती है और मैंने अभी तक जितनी वी थायो मिथॉक्सन 30% FX को प्रियों किया है तो यह सब गाड़े लाल गुलाबी रंग में देखा है तो अगर आपने वी थायो मिथॉक्सन 30% का प्रियों किया है तो आप comment करके बताईए कि आ ब्राउंड प्लान्ट होपर, WBPH, मतलब वाइड बैक प्लान्ट होपर, Wal Mugot और Green Leaf hoppers को कंट्रॉल करता है और धान के लावा कापास की फसल में अब बात करते हैं इसकी मात्रा के बारे में तो किसान भाईयों सप्रेय में इसकी मात्रा है और अब धान में बीपिएच के लिए रेनोय को किसी और सिस्टमिक टेकनिकल के साथ डालें तो इसकी मात्रा है 200 अमल प्रतियकड जैसे कि अगर धान में बीपिएच का टेक्ड जादा हो गया है तो आप सजैन्टा की चैस या पी आई की ओशिन के साथ किसी भी कंपनी का थाय प्रतियकड पानी का ही प्रयोग करें और आप शाम के समय सप्रे करें तो ज्यादा अच्छ रिजल्ट मिलेगा और आप बात करते हैं इसके रिजल्ट के बारे में तो इसका रिजल्ट सप्रे में 15-18 दिन तक रहता है और इसका पैकिंग साही जाता है 50 ml, 100 ml, 200 ml, 500 ml और 1 लि होगी और किसान भाईयों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेर और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद